हेलो दोस्तों, तो आज का हम एक बड़ा अच्छा सा टॉपिक लेकर के आए हैं, ठीक है। अब तक हमने जो है वो पढ़ा था कि physical feature of India, okay, और जिसमें हमने अब तक हमने क्या क्या पढ़ा है, हमने यहाँ पे पढ़ा है ये था जी हमारा क्या था ये हिमालय, और उसके बाद फिर ये हमने पढ़ा था नदर्न प्लेन्स, ओके। उसके बाद हम आज पढ़ने वाले हैं जी पेनिनसुला प्लेटू। क्या पढ़ने वाले हैं जी? पेनिनसुला प्लेटू जो है वो हम आज का जो हमारा टॉपिक वो रहने वाला है, ठीक है। होप आपको जो है वो वीडियोस अच्छी लग रही होंगी, ठीक है। कुछ भी अगर डाउट वगैरह कुछ भी होता है तो आप वो कमेंट कर सकते हो, ओके। तो आज का जो टॉपिक है हमारा वो है पेनिनसुला प्लेटू। एक बार मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, आपको दिखाता हूँ आज यहाँ क्या क्या रहने वाला है। देखो जी, ये देखो यहाँ पे, ये यहाँ से लेकर के ये एक तो ये है, ओके, और एक फिर ये है, ये वाली जो चीज़ है, ओके, ये भी है इसमें, ठीक है। मतलब इसको ना मैं ये कुछ इस तरीके से बना सकता हूँ, ये यहाँ तक और ये फिर आगे यहाँ तक ऐसे, ओके। तो ये जो मेरा पोर्शन है, ये जो ये वाला मेरा पोर्शन है, ये ये है जी पेनिनसुला प्लेटू। क्या है ये? ये है पेनिनसुला प्लेटू। इसमें आपको एक पिक्चर मैं आपको और दिखाता हूँ, इससे आपको अच्छे से समझ आएगा। ये देखो, ये बनाया मैंने अब तक, है ना, ये मैंने अब तक बनाया है। दो चीज़ें थी, एक तो ये वाली चीज़ थी और एक फिर मैंने ये चीज़ बनाई थी यहाँ से, है ना, ये दो चीज़ें हैं। तो अपना आज का टॉपिक लिख लो आप, पेनिनसुला प्लेटू, पेनिनसुलर प्लेटू, ठीक है। इसका जो मैं बात करता हूँ कि यह पठार वाला इलाका है ना, ये क्या है, पठार वाला इलाका है। यहाँ पे क्या होंगी, यहाँ पे आपको हिल्स देखने को मिलेंगी। क्या देखने को मिलेंगी? हिल्स देखने को, चट्टानें देखने को मिलेंगी, ठीक है। ये किस चीज़ से, कंपोजिशन किस चीज़ की है इसकी, ये जो पेनिनसुला प्लेटू है, ये पूरा का पूरा एरिया, इसकी कंपोजिशन किस चीज़ की है, ये भी इम्पोर्टेंट बन जाता है जी, ठीक है, ये चीज़ भी इम्पोर्टेंट बन जाती है, ओके। इसकी मैं बात करता हूँ जी कंपोजिशन की, कि किस चीज़ से बना है। ये बना है जी ओल्ड क्रिस्टलिन सॉलिड से, okay, igneous and metamorphic rock. कौन सी रॉक बोली है जी मैंने? इग्नियस एंड मेटामॉर्फिक, ठीक है। शायद ये आपको यहाँ पे ये दिख नहीं रहा होगा, मेटामॉर्फिक है ये, ठीक है। अच्छा, इसको मैं ना यहाँ पे लिखता हूँ, मेटामॉर्फिक। इग्नियस को हम हिंदी में क्या बोलते हैं जी? इग्नियस को हम बोलते हैं अगन्य चट्टानें, अगन्य। और मेटामॉर्फिक को क्या बोलते हैं? रूपांतरित, मतलब जो एक चट्टान से दूसरी चट्टान में वो चेंज हो चुकी है ना, रूपांतरित। तो इन दो चीज़ों से जो है हमारे पेनिनसुला प्लेटू बने हैं, ठीक है, इग्नियस एंड मेटामॉर्फिक रॉक से, ठीक है। चलिए, इसमें आपको क्या देखने को मिलेगा? इसमें आपको हिल्स देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेंगे आपको? हिल्स देखने को मिलेंगी। और साथ में आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलेगी? वाइड वैलीज। ये वैलीज क्या है? जैसे यहाँ पे ये क्या है जी, ये हिल है यहाँ पे, ये ये जो ये सेम ये ये मतलब बिल्कुल ये प्लेन इलाका जो रहेगा ना, ये क्या रहेगा जी, यहाँ पे वैली रहेगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये चीज़ें देखने को यहाँ पे मिलने वाली है, ठीक है। अच्छा, इसकी जो फॉर्मेशन है वो किस तरीके से हुई थी? एक गोंडवाना लैंड थी, इसके बारे में शायद पहले भी बात हुई थी। गोंडवाना लैंड बहुत सारे देशों का जो है एक इकट्ठा जो है वो इकट्ठी जब जगह थी वो, तो उसको हम क्या बोलते हैं? गोंडवाना लैंड बोलते हैं। जैसे इंडिया है और ऑस्ट्रेलिया है, अंटार्कटिका है, साउथ अमेरिका है, इन सभी को एक साथ जब हम इकट्ठा करेंगे तो वो उसको क्या बोल देते हैं? हम गोंडवाना लैंड बोलते थे। जो टाइम के साथ जो है वो टूटती गई, ठीक है, अलग होती गई, तो वहाँ से फिर ये क्या था, आया था जी, पेनिनसुला प्लेटू आया था, ठीक है। ये पार्ट है ओल्डेस्ट लैंड मास का। लैंड मास मतलब समझ रहे हो ना, मतलब एक भूमि का जो सबसे पुराना टुकड़ा था उसका एक ये पार्ट है, इसका एक क्या है, ये एक पार्ट है, ओके। चलिए, इसमें अगर आप एक अच्छे से ध्यान से देखोगे, यहाँ से मैं इसको साफ करता हूँ, ये देखो, अगर मैं इसको सभी को एक तो ये आपको क्या देखने को मिलेगा यहाँ पे सेंट्रल हाईलैंड, डेक्कन प्लेटू, इसको मैं बाद में बताऊंगा। अगर मैं इकट्ठा कर दूँ इसको, ये देखो, ये हुए ना कुछ ऐसा, तो इस तरीके से जो है क्या है इसकी, ये ये देखो, ये क्या है इसकी ट्रायंगुलर शेप है इसकी, क्या कैसी शेप है जिसकी, ट्रायंगुलर शेप है, याद रखना इसकी ट्रायंगुलर शेप है इसकी, ओके। अगर मैं बात कर, देखो ये होता है जी कि जैसे अगर मैं कोई भी बनाता हूँ, ये क्या है मेरा, ये ट्रायंगल है, ये क्या रहेगा इसका, ये ये चीज़ रहेगी इसकी बेस, ओके। और इसको मैं क्या बोलता हूँ, अपेक्स, है ना, इसको क्या, चोंच है जो है ना, वो अपेक्स है। तो इसका अगर मैं बेस की बात करता हूँ तो बेस कहाँ पे है, किसके साथ टच है, बेस जो टच है हमारा यहाँ पे वो है जी इसका प्लेन के नदरन जो प्लेन थे, यहाँ पे क्या थे, प्लेन्स थे, है ना, उत्तर भारत के मैदान। तो इसका जो बेस है पेनिनसुला प्लेटू के ट्रायंगल का जो बेस है वो किससे टच है जी, वो टच है नदरन प्लेन से, ओके। और अपेक्स कहाँ पे है जी, अपेक्स है इसका कन्याकुमारी, क्या है जी, कन्याकुमारी, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है, ओके। चलिए, अब मैं बात करता हूँ जिसके पार्ट की, ठीक है। इसके पार्ट की जो प्लेटू है हमारा वो दो पार्ट से मेनली बना है। कितने पार्ट हैं जिसके? दो पार्ट हैं। एक पार्ट की अगर मैं बात करता हूँ, एक तो है जी हमारा सेंट्रल हाईलैंड, क्या है? सेंट्रल हाईलैंड, और जो दूसरा है वो है हमारा डेक्कन प्लेटू। वो क्या है हमारा? वो है डेक्कन प्लेटू है वो, ठीक है। और ये दोनों के दोनों यहाँ से जो अलग हुए हैं, यहाँ से ये बीच में आपको देखने को मिलेगी नर्मदा रिवर, और इनके साथ में यहाँ पे क्या है, विंध्या और सतपुरा रेंजेस हैं। ये दोनों के दोनों जब सेपरेट होती हैं तो किससे सेपरेट होती हैं? Separated by Vindhya and Satpura ranges. Okay, ये चीज़ आपको याद रखनी है। सतपुरा और विंध्या रेंजेस से जो दोनों के दोनों सेंट्रल हाईलैंड और डेक्कन प्लेटू जो है वो अलग होता है। बीच में से एक रिवर जाती है, क्या बोलते हैं उसको? नर्मदा रिवर उसको हम बोलते हैं। अब हम इनको एक एक करके पढ़ने वाले हैं। पहले हम पढ़ेंगे सेंट्रल हाईलैंड को, फिर हम पढ़ेंगे डेक्कन प्लेटू को। ओके, अगर मैं दूसरे मैप के हिसाब से चलता हूँ, यहाँ पे इसको थोड़ा सा साफ करते हैं जी। चलिए अब देखते हैं, इसको थोड़ा सा इलेबोरेट करते हैं। यहाँ पे ये, ये, ये क्या चीज़ थी ये? यहाँ पे अगर मैं इस चीज़ की बात करता हूँ ये, ठीक है, ये क्या था जी? ये था हमारा सेंट्रल हाईलैंड। क्या था ये? ये था हमारा सेंट्रल हाईलैंड था ये, ठीक है। अब ये बात यहाँ पे आप देखोगे ये कौन सी साइड है इसकी? ये साइड है जी इसकी वेस्टर्न साइड, और ये साइड कौन सी है इसकी? Eastern side. तो आप देखोगे यहाँ पे वेस्टर्न साइड जो है उसकी ज़्यादा चौड़ी है, ठीक है, वो वाइडर है, ठीक है। तो आप इसमें लिखोगे बाकायदा, ठीक है, इसमें क्या लिखोगे आप कि इसकी जो वेस्ट की साइड है वो क्या है, वो ब्रॉड है, broader than eastern side. Central highland west की पश्चिमी दिशा की अगर मैं बात करता हूँ तो ज़्यादा चौड़ाई है, और अगर मैं पूर्वी दिशा की बात करता हूँ, यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ पे क्या रहेगी इसकी, कम चौड़ाई रहने वाली है। ये बात आप ज़रूर याद रखना। ओके, अगर अब मैं बात कर लेता हूँ कि जो नर्मदा रिवर है, ओके, नर्मदा रिवर जो है वो कहाँ से जाएगी? नर्मदा रिवर इसके सेंट्रल हाईलैंड के साउथ से पास करेगी। कहाँ से पास करेगी? साउथ से। अगर ये आ सकता है कि सेंट्रल हाईलैंड नर्मदा के किस साइड में है, तो आपका आंसर क्या रहेगा? नॉर्थ साइड में। किस साइड में रहेगा? नॉर्थ साइड में ये रहने वाले हैं।
अब अगर मैं बात कर लेता हूँ कि किन किन क्या क्या इसकी बाउंड्री है, किस किस से जो है ये सराउंडेड है, ओके, ये चीज़ आपको बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए। सेंट्रल हाईलैंड किस किस चीज़ से जो है वो बाउंडेड है। यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे ये क्या है जी, अरावली माउंटेन। कौन सी माउंटेन है ये? अरावली माउंटेन है, ठीक है। नॉर्थ वेस्ट की अगर मैं बात करता हूँ, नॉर्थ वेस्ट में तो कौन, नॉर्थ वेस्ट में कौन बैठा है? अरावली रेंजेस बैठी हैं, ओके। अच्छा, उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ जी यहाँ से, ये देखो ये क्या लिखे है यहाँ पे, ये लिखा है विंध्या रेंज, ठीक है। अगर मैं साउथ की बात करता हूँ, साउथ में, इसके साउथ में कौन है? इसके साउथ में है जी विंध्या रेंज। सतपुरा को हम बाद में पढ़ेंगे यहाँ पे, ठीक है बात। चलिए उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ जी यहाँ पे छोटा नागपुर प्लेटू। छोटा नागपुर प्लेटू जो है ये इसके ईस्टर्न साइड में आता है, ये ईस्टर्न एक्सटेंशन है इसकी ये, ठीक है, ये बात याद रखना है अपने को, ओके। तो ये सारी की सारी चीज़ें। अच्छा, इसके अगर मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ जी इस साइड, तो इस साइड है जी हमारे नॉर्थ के प्लेन जो हैं, जो मैदान है हमारे, ठीक है। तो इस तरीके से आप बिल्कुल अच्छे से इसको याद रखने वाले हो, ओके। अब हम बात कर लेते हैं जी डेक्कन प्लेटू की, ठीक है। दक्षिण का जो पठार है हमारा वो कुछ यहाँ से है, ये ये उसका इलाका है, ओके। चलिए अब मैं बात कर लेता हूँ नर्मदा रिवर यहाँ से गई है, तो नर्मदा रिवर के जो सेंट्रल हाईलैंड था वो नॉर्थ में था, डेक्कन प्लेटू कहाँ आएगा जिसके साउथ में आएगा, ठीक है, ये बात आप याद रखोगे। अगर मैं इसकी स्लोप की बात कर लेता हूँ कि इसकी जो स्लोप है वो कहाँ से कहाँ है, तो आप बोलोगे इसकी जो स्लोप है वो वेस्ट टू ईस्ट है। तभी तो जो मोस्टली जो रिवर्स है देखो ये कहाँ पे जाती हैं जी, ये बे ऑफ बंगाल में ये चली जाती हैं। ऐसा नहीं है कि कोई भी रिवर ईस्टर्न साइड में नहीं, वेस्टर्न साइड में नहीं जाएगी, जाएंगी बहुत सी जाएंगी, बट सबसे ज़्यादा की अगर मैं बात करूँ, मेजर पार्ट की अगर मैं बात करता हूँ, तो ज़्यादातर जो रिवर्स हैं वो ईस्टर्न साइड चली जाती हैं। ईस्टर्न साइड वो तभी जाएंगी अगर वेस्टर्न साइड ऊंचा रहेगा और ईस्टर्न साइड नीचे, मतलब पश्चिमी इसका इलाका है, जो ये इलाका है इसका, ये थोड़ा ऊंचा है और इस साइड का जो इलाका है ये थोड़ा क्या है जी, नीचा है। तो इस तरीके की स्लोप है, स्लोप है इसकी वेस्ट टू ईस्ट, ठीक है, ये याद रखना है अपने को। चलिए <clears throat> उसके बाद कर लेता हूँ जी मैं बाउंडेशन की, मतलब इसकी कौन कौन सी बाउंड्री है, ठीक है, क्या क्या किस किन चीज़ों से बाउंडेड है ये, ठीक है। अगर मैं बात कर लेता हूँ जी नॉर्थ में, आप देखोगे नॉर्थ में देखो यहाँ पे कौन बैठा है, ये ये है जी सतपुरा रेंज। तो सतपुरा रेंज इसके किस साइड में आ जाएंगी जी, नॉर्थ साइड में क्या रहेंगी, सतपुरा रेंजेस रहेंगी। अगर मैं इसकी वेस्टर्न साइड की मैं बात कर लेता हूँ तो वेस्टर्न साइड में कौन रहेगा जी, वेस्टर्न घाट रहेगा, पश्चिमी घाट जिसको आप बोलते हो। और इस ईस्टर्न साइड में मैं क्या बोल दूंगा जी, पूर्वी घाट रहेगा, ईस्टर्न घाट जो है वो रहने वाला है, ठीक है। यहाँ पे आप एक चीज़ और देखोगे, यहाँ पे अगर मैं इसको यहाँ से साफ़ करता हूँ, यहाँ पे आपको क्या मिलेगा देखने को, इसकी एक एक्सटेंशन है ये, ठीक है। ये महादेव हिल्स जो है, ये महादेव हिल है, कैमूर हिल है, मैकाल हिल है, ठीक है। मैंने दो तीन चीज़ें बोल दी हैं, क्या क्या बोल दी हैं वो, अ, कैमूर हिल, मैकाल हिल, ओके, और दूसरा क्या बोला है जी मैंने यहाँ पे, महादेव, महादेव हिल। ये क्या है, इसकी ईस्टर्न एक्सटेंशन है, यहाँ पे ये जो है ये आगे बढ़ा हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अच्छा, सेंट्रल हाईलैंड के एक्सटेंशन मैंने आपको क्या बताई थी, छोटा नागपुर प्लेटू, ये आगे तक चला गया है। अच्छा, इसी प्लेटू में जो है इसकी अगर मैं आगे की बात कर लेता हूँ, बहुत ज़्यादा आगे, गारो खासी जयंतिया, ये गारो खासी जयंतिया देखो यहाँ से ये कौन आ गया जी, ये आ गया था यहाँ से हिमालय, ठीक है। मीजो हिल्स थी यहाँ पे, नागा हिल्स थी। बट ये जो गारो खासी जयंतिया है ये किसका पार्ट है, ये पार्ट है जी हमारे पेनिनसुला प्लेटू का। और ये कहाँ पे आती है, ये आती है जी मेघालय में। नाम क्या क्या बोला है जी मैंने इनका, इनका जो मैंने नाम बोला है वो बोला है गारो खासी और जयंतिया, जयंतिया, ओके। ये चीज़ आप याद रखोगे, ठीक है। अच्छा, ये इम्पोर्टेंट है जी, ठीक है। ये आपकी जो है वो नॉर्थ ईस्ट की अगर मैं एक्सटेंशन की बात करता हूँ कि नॉर्थ ईस्ट में इसकी क्या एक्सटेंशन है, वो क्या रहेगी जी, गारो खासी जयंतिया वो रहने वाली है, ओके। अच्छा, और कई बार क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है <clears throat> इससे महादेव कैमूर हिल के ऊपर भी कई बार एक दो क्वेश्चन पूछ सकता है। महादेव कैमूर हिल के ऊपर क्या क्वेश्चन बनेगा, जो महादेव और कैमूर हिल है, महादेव एंड कैमूर हिल जो है, ये दोनों की दोनों जो है छत्तीसगढ़ और एमपी वाले इलाके की जो है वो क्या बनाती है जी, बाउंड्री बनाती है। यहाँ पे ये, यहाँ पे जो है क्या करते हैं ये, यहाँ पे छत्तीसगढ़ रह गया, यहाँ पे ये एमपी रह गया, तो ये एमपी और छत्तीसगढ़ इनकी क्या करते हैं, ये बाउंड्री बनाती हैं।
ओके, ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। तो ये था जी हमारा पूरा का पूरा Peninsular Plateau, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ेंगे जी आपके, इसके साथ में आपका क्या रह जाता है, इसके साथ में आपके रह जाते हैं जी ये यहाँ पे वेस्टर्न घाट है और ईस्टर्न घाट है। तो हमारी जो नेक्स्ट वीडियो रहने वाली है वो वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट पे रहेगी। इनकी जो रिवर्स हैं वो दूसरे जो है वो वीडियो में हम लेकर के आएंगे। और उसके बाद फिर हम क्या पढ़ेंगे जी, यहाँ पे ये डेजर्ट को हम पढ़ेंगे, ग्रेट इंडियन डेजर्ट को हम पढ़ने वाले हैं। ओके, थैंक यू दोस्तों।